आप देख रही है MNS News सच जरूरी है तांडी दोरजी कहते हैं कि भारत हमेशा बूटान के लिए एक बहुत मजबूत भागिदार रहा है और हम भारत को शुपकामनाई देते रहेगे जी ट्वेंटी की भारत की अधिक्षता बिल्कूल आश्चरय जनक रही ये अनु करनिया है पूरे वर्ष के दोरान भारत ने हमेशा बैश्वित दक्षन के सबी देशों की भागिदारी को शामिल किया है और हमें भारत का भागिदार होने पर बहुत करव है ग्लोबल साउथ भारतिय संस्कृति का हिस्सा UNGA प्रमुख रूची का कमबोज ने भारत की ट्वेंटी अधिक्षता को सराह जिया सयुक्तराश में भारत की स्थाई प्रतिनीधी रूची का कमबोज ने रशनिवार को निव यॉक के में इंडिया UNA for Global South Delivering for Development कारक्रम को संबोधित किया उन्होंने कहा कि Global South के साथ भारत का जुडाओ नई दिल्ली की संस्कृति और दर्शन के मूल ताने बाने में रचा बसा है निव यॉक में कमबोज ने कहा जहा तक भारत का सवाल है Global South के साथ हमारा जुडाओ सिर्फ नीती का मामला नहीं है ये हमारी संस्कृति और दर्शन के मूल में समाहित है इस महीने की शुरुआत में G20 नई दिल्ली नेताओ की गोश्टना नहीं साती विकास शिल देशों की विवापक विकास के लिए हमारी प्रतिबधता को मजबूत किया है COVID-19 महामारी के दौर को किया याद जिहा कमबोज ने याद दिलाया कि भारत ने COVID-19 महामारी के दौरान लगबग 100 देशों को भारत में दिर्मिट्टी के और 150 देशों को दवाओ किया पूर्ति करके मदद का हाथ बढ़ाया था रूचीरा कमबोज ने कहा आप में कई से कई लोगों को याद होगा कि पूरे COVID-19 महामारी के दौरान भारत ने लगबग 100 देशों को भारत में दिर्मिट्टी के उपलब्द करा कर और 150 देशों को दवाओ की आपूर्ति करके मदद का हाथ बढ़ाया था जिससे हमें the pharmacy of the world उपमान मिला है जिया कमबोज ने कहा कि भारत की विकास साज़दारीय में काफी विस्तार हुआ है उन्होंने कहा कि सयुकत राष में भारत सयुकत राष विकास साज़दारी कोश ने इस वर्षों में 56 विकास शिल देशों में 75 परियोजनाव का एक पोर पूर्ट फोलियो सफलता पुर्वक विकसित किया है इस बीच कमबोर्ज ने कहा हमारी विकास साज़दारी में भी काफी विस्तार हुआ है जो विभिन छेत्र में से 78 देशों तक पहुच गया है और हमने पिछले दशक में 600 से परियोजनाव की शुरुआत की है जो हमारे दो हमान भी हमारे विकास दर्शन के मूल में है और हमने अपने भागिदारों की जरूरतों को प्रात्मिक्ता देते हुए 170 से अधिक देशों के 200,000 लोगों को प्रशिक्षन की पेशकश की है सहयुकतराश में भारत सहयुकतराश विकास साज़दारी नीदी एक एकल देश दक देश मंतरी का जर्शंकर सयुकतराश महासबा के अध्यक्ष देनियस फ्रांसेस और अन्य देशों के विदेश मंतरियों के साथ इंडिया यूएन फोर्स ग्लोबल साउट डिलिवरिंग फॉर डेवलप्मेंट कारक्रम में भाग लेने पहुचे कारक्रम शूरू होने से प 20 सितंबर को सयुकतराश महासबा को संबोधित करेगे नियुयोक के बाद वह वाशिंग्टंग डी सी की यात्रा करेगे भारत एक ऐसा देश है जिसके प्रती मेरे मन में बहुत सम्मान और स्नेह है मुझे वह रहने का स्वभाग्य मिला पूर्तगाल के विदेश मंतरी जिय है मुझे वह तीन दर शमन पास साड़े तीन साल तक रहने का सवभाग्य मिला मैंने भारत को अपनी शमता के संदर्व में बदलते देखा है कुद को अंतराश्य स्तर पर पेश करने और अंतराश्य नेत्रों तो कोई भूमिका निभाने के लिए और यह कुछ ऐसा है जो समय की चुनाउतियों का जवाब देने में कटिनाई है कारण गंभी रूप से कमजोर किया जा रहा है और भारत निश्चित रूप से तथा कतित वैश्विक दक्षिन के लिए ही नहीं बलके संदर्व के देश के रूप में उभर रहा है मैं बहु अचन दक्षिन शब्द क की शम्त और विश्यस नियाता है जिने बदलने की आश्यकता है जैसे कि अंतराश्य वित्या वस्तूकला इसी तरह की दिन भर की तमाम बड़ी खबरों से फिर कराओगे आपका रूबरू तब तक के देखते रहे है मनस नेटवर्क मेरे साथ की अनेरशन सारी के सथ नमस्क